और बॉलिवर्ट ख्लिप्स देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिस तरह से चील आसमान से उतर कर जमीन पे तल पड़ाने वाले कीडे मकोडों को अपने पंजों में दबोच के शांत कर देती है उसी तरह से हम चोर बदमाश और डाको को शांत कर देते हैं हमारा नाम प्रशान्त है कौन थे ओ गुंडे उनका हुलिया बताओ ताकि पुलिस उनको ग्रेफतार कर सके खामोश क्यों खड़े हो तूम बताओ तूम बताओ इंस्पेक्टर साब यह बिचार लोग क्या बताएंगे सब डरे हुए हैं अब आई नहीं हमारे साथ हम बताते हैं आपको आईए यह तुम लोगों की पहली गल्ती थी इसलिए गोलिया परचाईयों पर चली अगर तुम लोगों ने दुबारा इसी गल्ती की तो गोलिया सीध ही तुमारे सीने पर चलेंगी कौन है वो जिसने शाकाल से दुश्मनी करके मौत को दावत दी है बास वो एक कुली है जिसका नम परशांत है परशांत तुमी वो कुली हो जो कौर्ट में हमारे आदमियों के खिलाप आवाज उठाना चाहता है अगर हम चाहे न तो उनलों के अर्थियां भी उठा सकते हैं अगर हम आपको पहचाने नहीं साहें मेरा नाम शाकाल है जो हमारे खिलाब आवाज उठाता है हम उसे खामोश कर देते हैं बहुत उची उची बाते कर रहे हैं हां अरे हम वो है जो उड़ती चिडिया के पंग काट को उसको शांत कर देते हैं हमरा नाम प्रशान थे बच्चा जब तक आग से जलता नहीं उसे खिलावना समझता है जरा उदर देखो मेरे एक इशारे की देर दोनों लाश में बदल जाएंगे हरो तू अधालत में वही कहेगा तो मैं चाहूंगा माई बाप हम गाओं से सहर आये थे बहुत बड़ा आदमी बनने के लिए लेकिन भागे देखिए कि हम बन गए साला एक कूली है लेकिन बड़ा आदमी बनने की इच्छा हम अपने दिल से निकाल नहीं सके हो जो इसने मौका मिलते ही चोरी की और पकड़े गए और घबरा के सारा का सारा इल्जाम हम इन देवता सरूप लोगों के उपर लगा दिया लेकिन हजूर माई बाप अब हम यह सुएकार करते हैं कि यह सारा कसूर हमारा है और यह लोग बिलकुल बेकसूर है चूंकि मुझरिम प्रशांद ने खुद अकबाले जुर्म कर लिया है इसलिए अदालत उसे ताजिरात हिन जेरे दफ़ा 276 के तहट दो साल खैद बामुशक्कत सजा देती है प्रशांद तुमको जेल में भी खाना मिल जाता है लेकिन बाहर रामु और पार्वाटी को क्या खाना नसीव हो रहा होगा पार्वति बहन तुम अपने मंगल सुत्र बेच रही हो हाँ लाला मैं जानती हूं एक सुछागन का मंगल सुत्र उसकी चीटा के साथ ही जलता है लेकिन मैं वो बदनसीव हूँ जीतेजी अपने सुहा के निशानी को बेच रहे हूं तक अपने सुहा का सपना पूरा कर उनका भाई राम पर लिखर बहुत बढ़ अपमी बन चाहे और आज आज इसकी फीज बने की आखरी तारिख है अच्छा अच्छा यह लो दो सो रुपया अच्छा लाला अच्छा अच्छा इरे इसकुल के फीज याद से दे नहां अरे वाँ दो सो रुपया कहा से लाई पती महाराज तो जेल में चेक की पीस रहे है और यह यह ग्यों की तरह पिस रही है लगता है इसनों भी चोरी काम शुरू कर दिया मैं तुमारे आगे हाथ जोडती हूं मेरी रुपया वापस कर दो और रामुकानम स्कुल से कर जाएगा देदो राम की गड़धन भी कड़ जाय तो भी रुपया हम वापस नहीं देंगे वाला तुम ये जवानी हम पर निचावार कर दो तो हम ये रुपिया तुम पर निचावार कर देंगे छूट ने, मेरा हर दो हमेडर! अबे! तेरी तॉट! तोट! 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 चला! तुझे लागा तोट ही? हाँ?? कि कैसे हो पारवाथी अच्छी हूँ अपना राम तो ठीक है ना अच्छा है उसके इम्दहान के तो यारी ठीक चलिए हां उसकी फीज भर्दी तुमने हां भर्दी पैसे कहां से मिले है वो मैंने पहले से कुछ पैसे जमा किये थे और फिर मुझे एक नौकरी भी मिल गई है हां पार्वाथी है हमरा तो एक ही सपना है कि राम पढ़ ले के बहुत बड़ा आप बंचा है उसका ख्याल लखना कि सब कुछ हो अरे तुम्हारा मंगल सुत्र कहां है मैंने मैं बेच ड़ागा है स्कूल की फीज जदेनी थी ओफ पारवाथी तुम्हां चेहरा देख है हमको समाझ जाना चाहिए था कि तुम लोगोंने मेरे बगार कैसे दिन गुजारे होंगे तुम तुम रो क्यों रही हो बारवाथी रोमाथी तुमने जो कुछ भी किया है मुन्हा को एक बड़ा आद्मी बनाने के लिए यह सब कुछ करने के बाद भी मैं उसकी स्कूल की फिस्द ना दे सकी दो तिन से उसे ठीक से खाना भी नहीं दे सकी मंगल सुत्रों बेजकर जो पैसे मिले थे वह सब उन गुंडों ने चेल लिए जिन तुम चेल बेजवाय था दो मत परवती जिन गुंडों ने तुमसे तुम्हारा मंगल सूत्र चीना है जिनोंने मेरा मुन्ना की फीस और उसकी रोटी चीनी है उन जालिमों से मैं उनके चिंदकी चीनी हूंगा करेंगा ब मैं! खरेज थांग वई आ達की के चीन थे प्शीन के चा दोरी कップने है य जरू स।त्र अथे लेगे टीन थकर बैली हिस अ फिरो औरन की बजक्ती है तुम तर जेल में ते यहां कैसे आ गए यह मत पूछो के हम कैसे आ गए यह पूछो के हम क्यों आए जिस गरीब की बीवी का मंगल सुत्र बाजार में बिकने के लिए आ जाए जिसके छोटे भाई के फीस का पैसा चीन लिया जाए और वो जब कुछ बोले तो उसे कुट्टे कितना मारा जाए उस गरीब के खून का उबाल जेल तो क्या कि दुनिया की कोई दिवार नहीं रौप सकती है तुम लोगन हमरे मुन्ना की जिन्दगी का एक साल बरबाद किया है हम तुम लोगों की पूरी जिन्दगी बरबाद कर देंगे कि दुम लोगन हम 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 लोगन जए ढेंहेंडू ra लवसे थाणीे झाल मेरे लुप कि मैंने तुम लोगों को पहले ही कहा था कि तुमारी दूसरी गल्ती का अंजाम तुमारी मौत होगी इसलिए उठाओ पिस्तॉल और अपनी मौत की रस्म को अदा करो कि अधाओ कनपटी पर रखो और चलाओ गोली मुझे पहले से ही शक था कि माउत के डर से तुम लोग गदारी पर उतर आओगे इसलिए मैंने तुमारे पिस्तॉलों में नकली गोलिया भर दी थी लेकिन मेरे पिस्तॉल की गोलिया असली है आज अभी इसी वक्त ठीक है परवती कौन अब आज दरवाजा को लो जल्दी करो तुम इतनी रात को ख़िए तुम जेल तुरकर तुन नहीं हैं नहीं हम जेल से छूड़ गये लेकिन आप हम लोग इसी बक्ती सहर छोड़ देना पड़ेगा जल्दी करो किसलिए क्या बात हमको लगते तुम उमसे हम तुमको बादे सब कुछ बता देगे चलोग जल्दी करो इसा हमने पैसा इपन्हें कासे मिला हम ने सब। चोह पाप नहीं हुआ हैं। तुम यह लग में तुमें यह पापके शुरी कुर्या करने कुछिए शुर में यह नहीं किद आपके रचते में है। किन दौन लगोल यह से लोटा हो किद डूम कई Bite बर्माद किसमा कुछ नहीं desert तबाह और बर्बाद तो हम हो ही चुक हैं बर्वती सच्चाई के रास्ता पर चलके हमने दुनिया में आग लग गई अब हम सारी दुनिया हो में आग लगा कर देने अम्तर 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 फल्ण खवी द Is थ्षच्छ दो बस्द दॉल क्वार्णीर चीज़ते हैं खुरी लोगाई को एगा हो, रगाई टाई झाल, टाई झाल, पो एगा हो? है कि एग पार टुम क्या समझते थे जियल तोड़कर कानूं के हाथ से क्या बच जब जाओगे रहे पाकर नहां तो उनको पप्रोन जिसने गुनर क्या है इनको छोड़ दो जिसका कश्या पर जिसको है मुझ कर दो जिए है इस यही वह आदमी है इसने शाकाल की तकदीर में पहली बार आर लिप दी और इस वक्त जेल में दो साल की सजा काट रहा है आलिपूर जेल में इतने काम का आदमे और जेल में मुझे याद में चाहिए आओ प्रशायम्ताव यह हमारे बॉस जिन्हों तुम्हें जेल से रहा करने का पूरा इंतिजाम किया है नमस्कार सर आपका योपकार में जीवन भर नहीं बूई सकता हूं बोलिए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं सर आओ गारी में बैठाओ मुझे खबर मिली है कल ठीक तीम बजे टाइमन हारबर पर टिसो जानाम का एक आदमी शाकाल को पांच करोड रुपए की सोने की डिलिवरी देगा और वही सोना कल साम को पांच बजे साकाल खुद रिड वैली में आकर अपने हाथों से हमें डिलिवरी कर जाएगा साकाल हम प्रशांत बोल रहे हैं मैं दुश्मन की आवाज को अच्छी तरह पैचानता हूँ पैचानते हो तो काम बहुत ही आसान हो गया क्या कि कल ठीक पांच बजे साम को तुम अपने हाथों से पांच करोड का सोना हमको रिड भैली पहुंचाने आओगे समझ गए मैं दुश्मन को सोने का नहीं माउत का तुफा देता हूं किसकी तक्दीर में मौत है और किसकी तक्दीर में सोना यह तो तुम्हे कल परा चल जाएगा साम के ठीक पांच बजे हलो बस हलो सब ठीक ठाक है डी सूजार एवरिते हुख के बस ओके लिरो कि पांच बजने वाले कि पांच बजे तक आप खुद सोना लेकर रेड वैली पर पहुंचा जेंगे लगता है जेल से निकल कर सीधा पागल खाने पहुंच गया और बीना इलाज करा है वहां से लाउट आया मेरी आवाज सुनकर तुम चौक गए होगे मैं जब हसता हूँ तो तुम क्या हज्जारों साकाल के दिल तहल जाते अगर तुमने मेरी आवाज सुनने बंद कर दी तो मौत का थमाका सुन लोगे जो पंद्रे मिनट के अंदर होने वाला है तुम्हारी काड़ी में टाइम बॉम फिट है अर्वाजा खोलने जे पहले अगल बगल चांक कर देख लो अर्वार गारी तेख चलाओ और तेख चलाओ अर्थी आर्थी तुम अपनी चिता से उत्रोंगे तब जब हमको माल दे दोगे हमने कहा था ना कि हम उड़ती चिडिया का पर काट कर सांथ कर देते हैं हमरा नाम प्रशान आज बाजी तुमारे हाथ में प्रशान लेकिन याद रखना एक ने एक दिन बाजी पल्टेगी तब शेय मैं दूँगा और मात तुम खाओगा अरे भाई हम गाओ वाले आदमी सत्रंज नहीं खेलते बीच में लाइन बनागर कबड़ी खेलते हैं और कबड़ी में बाजी वही जीतता है जिसके बाजुओं में दम होता है बाज़ी जीतता है